बंदर, घंटा और कराला नामक कुटनी की कहानी। बंदर, घंटा और कराला नामक कुटनी की कहानी हितोपदेश की प्रसिद्ध कहानियों में से एक है। श्री पर्वत के बीच में एक ब्रह्मपुर नामक नगर था। वहां एक खबर सुनी जाती थी कि उसके शिखर पर एक घंटाकर्ण नामक राक्षस रहता है। एक दिन घंटे को लेकर भागते हुए किसी चोर को बाघ ने मार डाला। उसके हाथ से गिरा हुआ घंटा बंदरों के हाथ लगा। बंदर उस घंटे को बार बार बजाते थे। तब नगरवासियों ने देखा कि उस मनुष्य को बाघ ने खा लिया, पर घंटे का बजना बराबर सुनाई देता है। लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि घंटाकर्ण क्रोध से मनुष्यों को खाता है और घंटे को बजाता है। ये कहकर नगर से भाग चले। कराला नामक कुटनी ने सोचा कि जरूर इसमें कोई रहस्य है। ये घंटे की ध्वनि कहाँ से आती है, इसका पता लगाया जाए। ये सोचकर वो चुपचाप जंगल की ओर निकल पड़ी। दूर से उसे घंटे की ध्वनि सुनाई पड़ी। वो उसी दिशा में बहुत देर तक चली। वहां उसने देखा कि बंदर बार बार घंटी बजा रहे हैं और उसकी आवाज़ गांव तक पहुंचती है। वो ये जानकर राजा से मिलने के लिए गई। राजा से उसने कहा कि मैं इस राक्षस को बस में कर सकती हूँ, मुझे उसके बदले पर्याप्त धन मिले। राजा ने कहा, ऐसा ही होगा। कुटनी मंडल बनाकर जंगल गई। वहां पर उसने पूजा का आयोजन किया और ढेर सारे फल बंदरों के लिए रखे। बंदर आए और फलों पर टूट पड़े। फलों की खाते समय बंदरों ने उस घंटी को वहीं छोड़ दिया। कुटनी ने वो घंटी उठा ली। वो राजा के पास आई और कहा कि घंटाकर्ण राक्षस मारा गया। उसने राजा को वो घंटी सौंप दी। राजा ने उसे ढेर सारा धन और स्वर्ण मुद्राएं दी। कुटनी को धन भी खूब मिला और काफी प्रसिद्धि भी पाई। अब कुटनी राज्य में काफी खुशहाल जीवन जीने लगी।
आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।